सो, इस सीरीज में जो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखने वाले हैं ये क्वेश्चन है कि अगर आपके पास आ, कोई ऑब्जेक्ट है तो उसको आप किसी और फंक्शन में एज अ दिस कैसे पास करेंगे। तो अक्सर इंटरव्यू पूछते हैं कि how to pass an arbitrary object as this in some function. तो चलिए करके देखते हैं। कई तरीके हैं, call है, bind है और apply है। तो इन सब ये सारी चीजें तीनों मेथड हम पढ़ चुके हैं, तो उनके भी लिंक डिस्क्रिप्शन में होंगे, उनको रेफर कर सकते हैं। उनके डेप्थ में नहीं जाएंगे कि दिस और bind और call में क्या डिफरेंस है, वो अलग से हम tutorial में पढ़ चुके हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। पहले तो एक function बनाने जा रहा हूँ, ठीक, एक function बना लेते हैं, सपोज दैट प्रिंट नेम, और ये प्रिंट नेम function क्या करेगा, तो ये प्रिंट नेम function हमारे लिए कुछ कंसोल लॉग करेगा। तो मैं मानता हूं कि मेरे जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो स्टूडेंट के या एम्प्लॉय के ऐसे ऑब्जेक्ट हैं जिनके पास फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दोनों है। तो मुझे अगर नाम प्रिंट करना है तो मैंने कहा कि भाई this this dot first name print कर दो और स्पेस दे करके दिस डॉट लास्ट नेम इतना प्रिंट कर दो, ठीक। तो ये चीज मैं किसी भी ऑब्जेक्ट पे लगाना चाहता हूँ कि मैं जिस ऑब्जेक्ट से इसको call करूं उसका फर्स्ट नेम और लास्ट नेम यहाँ पे प्रिंट हो जाए। तो मैं पहला ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ कॉन्स्ट स्टूडेंट वन, और स्टूडेंट वन का मैं नाम रख लेता हूँ। फर्स्ट नेम जो इसका है वो है कोड और लास्ट नेम जो इसका है वो है। अब कुछ स्टेप दिखाता चलता हूं ताकि और क्लियरली समझ में आएगा। सबसे पहले तो मैं ये जो प्रिंट नेम function है इसको यहां से कमेंट कर रहा हूं, यहां से कमेंट कर रहा हूं और यहीं पे लिख दे रहा हूं। और अब मैं यहाँ स्टूडेंट वन पे इस function को call करने जा रहा हूं। तो जब ये इस, इस ऑब्जेक्ट का पार्ट है ये function, तो ये फर्स्ट नेम इसके फर्स्ट नेम को पॉइंट करेगा, ये लास्ट नेम इसके लास्ट नेम को पॉइंट करेगा, क्योंकि दोनों के आगे दिस मेंशन्ड है। तो दिस डॉट फर्स्ट नेम मतलब स्टूडेंट वन का जो फर्स्ट नेम है और स्टूडेंट वन का जो लास्ट नेम है। एग्जीक्यूट करता हूं मैं इसको, सही है। अब नेक्स्ट चीज क्या करने वाला हूं, मैं इस function को अनकमेंट कर रहा हूं, ठीक, और यहाँ पे प्रिंट नेम का ये पूरा ऐसे हटा दे रहा हूं, यहां से function हटा रहा हूं। तो यानी अब ये प्रिंट नेम जा करके इस प्रिंट नेम से अटैच हो गया। क्या अभी भी ये चल रहा है? यस, अभी भी चल रहा है, क्योंकि मैं इंटरनली कनेक्ट कर दे रहा हूं। तो जब इंटरनली call हो रहा है तो ये अपने आप कनेक्ट हो रहा है दिस से, ठीक है। अब मैं ये हटा रहा हूं और मैं call करने जा रहा हूं, ठीक। अब इन दोनों की कोई रिलेशन नहीं है, ये एक इंडिपेंडेंट function है और ये एक इंडिपेंडेंट ऑब्जेक्ट है, दोनों के बीच में कोई रेफरेंस नहीं है। तो इसने हमको एरर दे दिया, कह रहा है भाई print name function is not, print name is not a function, function है ही नहीं है, कैसे call कर रहे हो उसको? क्या प्रॉपर्टी है क्या?
अनडिफाइंड, कुछ है नहीं ये, ठीक। तो अब मैं चाहता हूं कि मैं अब भी call कर सकूं इसको, इसके लिए मुझे क्या करना है, तो असल में अब ये इस ऑब्जेक्ट का पार्ट नहीं है, तो मैं चाहता हूं कि जब मैं इस प्रिंट नेम function को call करूं उस टाइम पे मैं किसी तरीके से इसको ये बता पाऊं, दिस करंट ऑब्जेक्ट को, इस function के लिए दिस इसको लोकली पॉइंट कर रहा है। मैं ये बताना चाहता हूं कि इस टाइम पे ये जो function है प्रिंट नेम, ये इस स्टूडेंट वन ऑब्जेक्ट से बिलोंग करता है। ऐसे कनेक्ट करना चाहता हूं कि ये दिस इसको पॉइंट करे। तो इसके लिए हमारे पास काफी चीजें हैं। फॉर एग्जाम्पल call है हमारे पास, यस काम कर रहा है, फ्लाई है हमारे पास, डिफरेंस है सब में बट काम कर रहा है, और bind, लेकिन bind जो है वो थोड़ा इनसे अलग है, क्योंकि अगर मैं अभी bind करूंगा तो आप देखेंगे कि ये प्रिंट नहीं करेगा, क्योंकि call नहीं कर रहा है, सिर्फ bind कर रहा है। bind मतलब आपने इस स्टूडेंट वन को इस प्रिंट ऑब्जेक्ट से bind कर दिया है लेकिन call नहीं किया। तो इसके लिए दो चीजें हैं, या तो यहीं पे call कर दूं bind करते ही, टोटली ओके, और अगर आप इसको ना call करना चाहें तो bind बड़ा अच्छा है, आप इसको किसी वेरिएबल में रख लें और उसको बाद में call करें। यानी अब मैं जब भी इसको call इट लेटर को call करूंगा <clears throat> ये इस प्रिंट नेम function के दिस को स्टूडेंट वन से bind कर देगा। यस, अब अगर आपके पास ढेर सारे स्टूडेंट हैं तो आप अगर उनको bind करके क्रिएट कर लेंगे उस function को, तो वो function जब आप call करेंगे तो उस, उसका दिस इस ऑब्जेक्ट को पॉइंट करेगा। होपफुली समझ में आ गया होगा। बाकी, अ, डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा call का, bind का, tutorial का, उनको जरूर रेफर करें अगर नहीं पता है तो। बाकी all the best, thank you.